नमस्कार दोस्तों, Story By Rakesh में आप सबका स्वागत है। आज मैं रिव्यू करने वाला हूँ मूवी Leo का। तो देखिए, Leo जो है 2023 में रिलीज की गई थी। इस मूवी को डायरेक्ट किया है Lokesh Kanagaraj ने और ये लोकेश सिनेमेटिक यूनिवर्स LCU का पार्ट है। सो बेसिकली ये जो story है, इसका जो प्लॉट है, हिमाचल प्रदेश में से मूवी स्टार्ट होती है। विजय जो है इस मूवी में उनका नाम पार्थिबन है और वो एक एनिमल रेस्क्यूअर होते हैं और साथ में उनका एक छोटा सा कैफ़े, अच्छा खासा कैफ़े होता है और उनकी घर पे वाइफ, एक बेटा और एक बेटी, एक अच्छी सी फैमिली होती है और एक बहुत ही सिंपल सी लाइफ, वो अच्छी लाइफ जी रहे होते हैं। ठीक है, स्टार्टिंग में कुछ सीन्स होते हैं जिसमें हाइना को वो रेस्क्यू करते हैं और फाइनली उस रेस्क्यूड हाइना को अपना पेट भी बना लेते हैं। लेकिन कहानी तब मुड़ती है जब कुछ चोर गुंडे हिमाचल में उसकी लोकेशन पे आ जाते हैं और किसी फैमिली का मर्डर कर देते हैं। वो जो चोर होते हैं उनको बहुत ही खतरनाक तरीके से दिखाया जाता है। उसमें से जो एक चोर होता है वो तो सुपर क्रेजी पागल जैसा होता है और किसी तरीके से समहाउ पैसे के चक्कर में वो गुंडे पार्थिबन के कैफे में पहुंच जाते हैं। अब वैसे पार्थिबन तो एक नॉर्मल सा इंसान था, लेकिन जब पर जब बात उसके स्टाफ पे आ जाती है तो वो उन गुंडों से लड़ने लग जाता है और लड़ते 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 फाइनली एक गुंडा जो है वो उसकी बेटी चिंटू जिसका नाम है उसके पास गोली लेकर पहुंच जाता है, बंदूक लेकर पहुंच जाता है। अब यहाँ पर इस टाइम पर यहाँ तक I was very very confused. इसलिए मैं कंफ्यूज था क्योंकि मुझे समझ में नहीं आता था कि इन गुंडों से पार्थिबन मतलब विजय कैसे लड़ेगा। लेकिन उसी वक्त अचानक से क्या होता है कि वो बंदूक लेता है पार्थिबन विजय और जितने भी गुंडे होते हैं चार पांच, उन सभी को सटीक सटीक मतलब माथे पे सटीक, मतलब इधर उधर कुछ नहीं, सेंटर पे पांच गोलियां चलाता है, चार या पांच गोलियां चलाता है और सभी गुंडों को मार देता है। अब यहाँ पर कंफ्यूजन शुरू हो जाती है। कंफ्यूजन ये कि एक कैफे ऑनर, एक एनिमल रेस्क्यूअर इतने सटीक तरीके से गोली कैसे मार सकता है। अब यहाँ पर फिर केस वेस होता है, पुलिस केस चीज़ें चलती हैं और वहाँ पर पार्थिबन के ऊपर इल्ज़ाम लगाया जाता है कि भाई तुमने मर्डर किया है, क्योंकि उसने अपने बच्चे को प्रोटेक्ट करने के लिए ये सारी गोलियां चलाई थी, वो बच जाता है। और ये बात घूम फिर कर तेलंगाना के गैंगस्टर हेरोल्ड दास के पास पहुंचती है और जब वो पार्थिबन के चेहरे को देखता है तो वो बोलता है कि ये तो मर चुका है और उसके हिसाब से पार्थिबन जो है वो पार्थिबन नहीं, वो Leo दास है। Leo दास मतलब उसका चचेरा बेटा। वो अपने बड़े भाई संजय दत्त, जिनका नाम एंटोनी दास होता है, उसके पास जाकर वो बताता है और ये लोग उस हिमाचल प्रदेश में आ, संजय दत्त जाकर उसको लाने की कोशिश करता है और वो बोलता है कि अगर वो पार्थिबन है तब तो ठीक है, लेकिन अगर वो लियो दास है उसको एक दो लोग नहीं, कम से कम पचास लोग सौ लोग तो चाहिए उसको लेकर यहाँ आने के लिए। तो अब कहानी इसी चीज में घूमती है कि क्या पार्थिबन जो है वो लियो है या वो पार्थिबन है। और सच बताऊं, ये विजय की acting इस मूवी में इतनी अच्छी है, उसने इतना अच्छा कंफ्यूजन क्रिएट किया है लास्ट तक, लास्ट के पाँच दस मिनट तक इतना बड़ा कंफ्यूजन कि क्या पार्थिबन लियो दास है या नहीं है। और सच बता रहा हूँ कि मैं भी जब इसका पर्दाफाश होता है तो मैं भी कंफ्यूज हो जाता हूँ कि क्या सच में ऐसा ऐसा ही है। तो बहुत ही सस्पेंसफुल ये मूवी है। हाँ, मूवी थोड़ी सी लंबी हो गई है और जो फ्लैशबैक है वो थोड़ा सा उसको मैं रेट कम करूँगा क्योंकि वो थोड़ा और बेटर हो सकता था। बट ओवरऑल जो acting लेवल पूरी मूवी मैं कह सकता हूँ कि विजय ने अपने सिंगल हैंडेड उस पूरी मूवी को खींचा है और लास्ट तक मतलब ओवरऑल एक सस्पेंस बना रहता है कि क्या वो पार्थिबन है या वो लियो दास है। तो इस कंफ्यूजन को दूर करने के लिए आप इस मूवी को जरूर देखिए। मेरी तरफ से इस मूवी को सेवन आउट ऑफ टेन मैं दे सकता हूँ, क्योंकि अगर ये जो फ्लैशबैक और अच्छा बनाते, दूसरी चीज़ संजय दत्त को थोड़ा और स्ट्रांग अगर दिखा देते, थोड़ा और कैरेक्टर में, आई I don't know, मतलब मुझे तो सही नहीं लगा, हो सकता है आपको अच्छा लगे, बट ओवरऑल संजय दत्त की acting थोड़ी और स्ट्रांग हो सकती थी, स्क्रिप्ट थोड़ा और अच्छा किया जा सकता था। तो इन कमियों को छोड़कर ओवरऑल विजय के टेन आउट ऑफ टेन देने के बाद पूरी मूवी को सेवन आउट ऑफ टेन मैं देता हूँ। तो चलिए, ये था मेरा रिव्यू लियो मूवी का। मिलता हूँ अगले वीडियो में अगले रिव्यू के साथ। जय हिंद।